हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपका आज COMPUTER SCIENCE का एग्जाम हो चुका है और पहले हम लोग यहाँ पर एमसीक्यू का जो है ANSWER KEY देखेंगे। क्वेश्चंस जो है अगर तीन दो तीन प्रश्न छोड़ दिया जाए तो सारा प्रश्न काफी आसान था, प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका था। तो चलिए प्रश्न को हम शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो कि हर कोई बनाया होगा, who is the developer of C plus plus, C plus plus का डेवलपर कौन था? ऑप्शन नंबर डी होगा। इसके बाद आते हैं हम लोग प्रश्न संख्या दो की तरफ। The smallest individual unit in a program is called, क्या कहते थे उसको हम लोग टोकन कहते हैं। ठीक है, सब प्रीवियस ईयर का पूछा हुआ सवाल है यहाँ पर। प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़े कि string terminator character is, string terminator terminator character कौन सा है? तो आप जानते हैं बैकस्लैश जीरो है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको हम लोग नल बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार, सी प्लस प्लस में C in, C out, C R R ये प्री डिफाइंड स्ट्रीम क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा ये प्री स्ट्रीम ऑब्जेक्ट है। आगे चले प्रश्न संख्या पांच की तरफ। प्रश्न संख्या पांच आपको बताना है इसमें से रिलेशनल ऑपरेटर कौन सा है। ठीक है, तो रिलेशनल आपसे पूछ रहा है, तो रिलेशनल जो ऑपरेटर है वो है आपका यहाँ पर D number, less than, greater than, equal to, not equal to वगैरह वगैरह। ठीक है, प्रश्न संख्या छह की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छह छोटा सा एक्सप्रेशन सॉल्व करने के लिए कहा गया था, जहां पर आपको कहा गया था कि भाई x is equal to plus plus y into five क्या होगा। चूंकि यहाँ पर प्री इंक्रीमेंट है और वाई का वैल्यू दस है तो दस से बढ़कर ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह गुना पाँच यानी कि पचपन हो जाएगा, यानी कि बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात की तरफ बढ़ते हैं। Do while loop condition कहाँ चेक करता है? आप जानते हैं बॉटम में चेक करता है। प्रश्न संख्या आठ, wrapping of data function into single unit is called, इसको हम लोग इनकैप्सुलेशन बोलते हैं। प्रश्न संख्या नौ की तरफ बढ़े तो which of the following correctly declared an object of a class. यहाँ स्टूडेंट कंफ्यूज करेंगे। देखिए जब भी हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को जो है डिक्लेयर करते हैं सबसे पहले क्लास का नाम लिखा जाता है और उसके बाद जो है ऑब्जेक्ट का नाम लिखा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन बेसिकली आपको ए और बी को लेकर के हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर मान लिया जाए कि क्लास का नाम स्टूडेंट हो और ओबी जो है वो ऑब्जेक्ट का नाम हो। ठीक है, क्लास का नाम क्या हो, स्टूडेंट हो और ओबी जो ऑब्जेक्ट नाम हो, तो हम लोग मैं जो है इस आंसर में जाऊंगा यानी बी नंबर में जाऊंगा। ठीक है, अब question number ten, static member function कैसे कॉल किया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा क्लास नेम को लगा करके। आगे चले प्रश्न संख्या ग्यारह, इनलाइन फंक्शन के बारे में पूछ रहा है, ये भी कई साल पहले पूछा है आपका। Declared and defined inside the class, prefix with inline, called at compile time, इसका जो होगा आपका uh, ये, ये जो है बी नंबर, फिलहाल बी नंबर। ठीक है, प्रीफिक्स विथ इनलाइन है ना। आगे चलते हैं हम लोग यहाँ पर प्रश्न संख्या जो है बारह की तरफ, फंक्शन ओवरलोडिंग जो है ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के किस कंसेप्ट को इंप्लीमेंट करता है? तो फंक्शन ओवरलोडिंग का संबंध जो है वो पॉलीमॉर्फिज्म से है।
प्रश्न संख्या तेरह, पब्लिक इनहेरिटेंस में पब्लिक डेटा मेंबर जो होता है वो बेस क्लास का वो डेराइव क्लास में कैसे ट्रीट होता है? तो पब्लिक इनहेरिटेंस में बेस क्लास का public data member derive class में भी पब्लिक ही ट्रीट होता है। प्रश्न संख्या चौदह, the chain depicting the derivation of class from multiple base classes is called. देखिए इसका उत्तर कंटेनरशिप तो बिल्कुल नहीं होगा, कंटेनरशिप अलग सा चीज है, उसमें डेरिवेशन जैसा चीज नहीं होता है। यहाँ पर देखिए जो ये पहले अगर पूछा जाए कि कौन से इनहेरिटेंस के बारे में बात कर रहा है, जहां पर आपके मल्टीपल बेस क्लास हो सकते हैं, ठीक है, मल्टीपल बेस क्लास हो सकते हैं जहां से एक क्लास क्या हो रहा है, जहां से एक क्लास निकल रहा है, ठीक है। तो इस तरह का जो चीजें होती है इसको हम लोग ग्राफ की तरह देख सकते हैं। तो ये मैं आंसर नंबर, मैं बी नंबर ऑप्शन में जाना चाहूंगा कि मेरे ख्याल से यहाँ जो है इनहेरिटेंस ग्राफ ही होना चाहिए सही आंसर। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह। तो प्रश्न संख्या जो चौदह था वो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था, थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन पूछ दिया था, नॉर्मली वैसा क्वेश्चन पूछता नहीं है। प्रश्न संख्या पंद्रह, the allocation of memory at run time. Run time में अगर मेमोरी का एलोकेशन होता है तो उसको क्या कहते हैं, आप जानते हैं, इसे हम लोग डायनामिक मेमोरी एलोकेशन कहते हैं। प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़े, पॉइंटर वेरिएबल को कैसे डिक्लेयर किया जाता है, बड़ा इजी है। सबसे पहले डेटा टाइप लिखते हैं, फिर एस्ट्रिक लिखते हैं, फिर वेरिएबल का नाम लिखते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका ए नंबर। आगे चले, प्रश्न संख्या सत्रह, element that can be added और रिमूव्ड बोथ एंड are called. ठीक है, दोनों तरफ से डेटा एलिमेंट को जोड़ा भी जा सकता है और हटाया भी जा सकता है, उसके लिए क्या होगा, उसके लिए डीक्यू होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या हम लोग अट्ठारह की तरफ, which header file is required to creating and manipulating data files in C plus plus. C plus plus में डेटा फाइल को जो है क्रिएट करने के लिए, मैनिपुलेट करने के लिए कौन सा हेडर फाइल होता है, उसका सही उत्तर होगा C number F stream dot H. आगे चले, प्रश्न संख्या उन्नीस, number of tuples in relation. किसी रिलेशन में टपल्स की संख्या को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्डिनलिटी बोलते हैं। प्रश्न संख्या बीस की ओर बढ़े, यहाँ पर कह रहा है आपसे कि set of possible value that attribute can have is called, इसका सही उत्तर होगा उसे डोमेन कहते हैं। आगे बढ़े, यहाँ पर प्रश्न संख्या इक्कीस कह रहा है इसमें से कौन सा जो है वो data manipulation language, data manipulation language command नहीं है। ठीक है, इसका सही उत्तर होगा कमिट, ये नहीं है। प्रश्न संख्या बाईस की ओर बढ़े, डुअल निकालना है किसका किसका, ए बी है ना, तो देखिए A B plus A not B plus one. Dual में क्या होता है, ठीक है, डुअल में बेसिकली होता ये है कि जहाँ डॉट हो वहाँ प्लस प्लस, जहाँ प्लस हो डॉट। तो यहाँ देखिए यहाँ डॉट छुपा हुआ है, तो यहाँ भी डॉट छुपा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा जाएगा ए प्लस बी, ठीक है, ये प्लस जो है डॉट में बदल जाएगा, फिर यहाँ हो जाएगा ए और ये डॉट जो है ए not, not ही रहेगा, ये नहीं नॉट है ना, नॉट ही रहेगा, प्लस बी, यहाँ ये जो प्लस है ये डॉट में बदल जाएगा और जी वन है जीरो में हो जाएगा। तो सही आंसर ये होगा। देख लीजिए कहाँ ये आंसर आपको मिलता है, ये आपको जो आंसर मिलता है वो बी नंबर मिलता है, तो बी नंबर होगा।
प्रश्न संख्या तेईस, यहाँ पर कह रहा है कि डेजिग्नेशन बताना है, ठीक है, तो बड़ा आसान है, X naught plus Y plus Z plus W naught. याद रखिएगा मैक्स टर्म के बारे में बात करें, मैक्स टर्म में जहाँ नॉट होता है वहाँ वन होता है, ठीक है, तो वन, इसके लिए जीरो, इसके लिए जीरो, और यहाँ पर क्या होगा, वन होगा। वन जीरो वन किसका होता है, ये आपका जो है होता है नाइन का, ठीक है, ये हो गया एट और ये वन, तो ये क्या होगा नाइन का, तो यहाँ जो उत्तर होगा वो होगा एम नाइन। हालांकि यहाँ पर जो है ये B number, sorry A number, ठीक है, कैपिटल, कैपिटल एम याद रखिएगा, स्मॉल एम नहीं है ना, कैपिटल एम, मैक्स टर्म के लिए कैपिटल एम होता है, तो इसका उत्तर जो होगा वो ए नंबर होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौबीस, allocation and net server is called, उसको हम लोग कहते हैं वेबसाइट, ठीक है। प्रश्न संख्या पच्चीस, the data transmission rate is measured, हम लोग कैसे मेजर करते हैं, बाउट के द्वारा। तो ये था आपका पच्चीस, पच्चीस एमसीक्यू और सभी का सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है, चेक कर लीजिए आपने कितना सही बनाया है।